तो Key Facts About Gulf of Oman. अब गल्फ ऑफ ओमान की लोकेशन जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी इंटरेस्टिंग है। यह है गल्फ ऑफ ओमान, यहाँ पर चाबहार पोर्ट है और इसी के साथ ग्वादर पोर्ट है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है, उसके बाद पर्शियन गल्फ है। यहाँ से हम एंटर करके हम लोग रेड सी के अंदर एंटर कर जाते हैं। सो यहाँ से फिर स्वेज कनाल और फिर मेडिटेरियन सी। तो अब इस गल्फ की इंपॉर्टेंस क्या है? इस गल्फ की इंपॉर्टेंस ये है कि यहीं पर आ, एक सेकेंड, सो इसकी इंपॉर्टेंस क्या है अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। The joint naval drill involving China, Iran and Russia has recently commenced in the Gulf of Oman. ध्यान रखना बेटा, ये गल्फ ऑफ ओमान यहाँ पर है और एक तरफ इसके ओमान है और एक तरफ इसके ईरान है और ईरान के साथ पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है और यहीं बॉर्डर के ऊपर चाबहार पोर्ट भी है, उसके इस तरफ इंडिया की पोर्ट चाबहार और उसके साइड में फिर पाकिस्तान का पोर्ट पड़ता है ग्वादर पोर्ट। तो इस एरिया के अंदर ईरान की जो फ्रेंडशिप है वो रशिया और चाइना के साथ है। तो रशिया, चाइना, ईरान, इन तीनों ने मिलके यहाँ पर इस, इस एरिया के अंदर इस मिलिट्री एक्सरसाइज को रिसेंटली कंडक्ट किया है। तो naval military drill, sorry naval drill को कंडक्ट किया है। तो conduct between Iran, China and Russia has recently commenced in the Gulf of Oman, drawing attention of strategically significant region. Overview of the Gulf of Oman. और इस रीजन के अंदर चाइना लगातार अपनी प्रेजेंस जो है उसको इंक्रीज कर रहा है गल्फ ऑफ ओमान के अंदर, क्योंकि ये रीजन जो है ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दुनिया का <clears throat> एक बड़ा ट्रेड पोर्शन जो है वो इसी रूट से होता है। यहाँ से होके फिर रेड सी, रेड सी से होके फिर हम लोग आगे, आ, ये जो पर्शियन गल्फ है, सॉरी यहाँ पर्शियन गल्फ है, ये तो वो दूसरी साइड पड़ेगा, सॉरी। तो यहाँ पर गल्फ ऑफ ओमान और यहाँ पे पर्शियन गल्फ है, ठीक है। हाँ, ऑयल ट्रेड जो है दुनिया का यहीं से होता है। ऑयल ट्रेड के लिए ये एरिया परफेक्ट एरिया है। और देन उसके बाद एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग।
तो दिस इज पर्शियन गल्फ और ऑयल ट्रेड जो है यहीं से है और इसके इस तरफ जो है रेड सी में गलती से बता गया पहले, तो पर्शियन सी के इस तरफ जो है दैट इज़ ये रेड सी है और यहाँ पर गल्फ ऑफ एडन है। गल्फ ऑफ एडन और गल्फ ऑफ ओमान में थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया। तो यहाँ पर गल्फ ऑफ ओमान, तो यहाँ पे ओमान और एक तरफ उसके ईरान और ईरान के साथ यहाँ पर चाबहार पोर्ट, उसके साथ फिर आ, हमारा जो जो पाकिस्तान का that is Chabahar port and Pakistan का जो रशिया के साथ चाइना के साथ उसका मिलकर जो कोलेब्रेशन के साथ पोर्ट है। तो this is the important area क्योंकि यहाँ से होकर ट्रेड बहुत ज़्यादा है इंडिया का और आने वाले टाइम के अंदर दिस पॉसिबिलिटी कि जो चाइना सॉरी रशिया जो है अपने इसी रूट को डेवलप करेगा और इसी रूट के थ्रू रशिया यहाँ से ईरान, ईरान से इंडिया, यहाँ से इंडिया, तो एक नया रूट है डेवलप करने का जो प्रोसेस है वो चल रहा है। तो that is Iran to Russia यहाँ पर और रशिया से यहाँ से ईरान, क्योंकि ईरान के ऊपर जो ऑयल है उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हैं, तो ईरान ऊपर की जो कंट्रीज हैं, अपने ऊपर की जो कंट्रीज है, तुर्कमेनिस्तान, यहाँ पर अर्मेनिया, अजरबैजान, जॉर्जिया, और यहीं पर ये वॉर चल रही है और इस एरिया को जो टारगेट कर रहा है और ये एरिया डिस्प्यूट का प्लस डिप्लोमेसी का पॉलिटिक्स का परफेक्ट इलाका यहीं पर इसराइल और पैलेस्टीन वॉर है, इसी इलाके में सऊदी अरेबिया, यहीं पर सीरिया है, जॉर्डन है, टर्की है। तो ये एरिया पॉलिटिक्स के लिए बड़ा परफेक्ट इलाका है। तो यहाँ पर इस एरिया के अंदर ये जो इस एरिया में जो गल्फ ऑफ ओमान है उसके ऊपर जो प्रैक्टिस हो रही है उस प्रैक्टिस के पीछे की बेसिक रीज़न ये है कि ईरान को अमेरिका के थ्रेट से बचाने वाला या अमेरिकन अटैक से बचाने वाले जो कंट्रीज थे वो इंडिया, रशिया और चाइना ही थे। तो हम लोग कभी नहीं चाहते थे कि ईरान के ऊपर अटैक हो। इंडिया, रशिया और चाइना तीनों कंट्रीज का इंटरेस्ट जो है वो ईरान के साथ जुड़ा हुआ है। अभी क्या है कि ईरान, रशिया और चाइना यहाँ पे नेवल प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब ये सभी कंट्रीज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक दूसरे के साथ किसी ना किसी जो बिजनेस कोलैबोरेशन है उसमें कहीं ना कहीं इंडल्ज हैं हम सभी लोग। तो यहाँ पे the Gulf of Oman also referred to as Gulf of Makran is located in the Middle East and serves as the western extension of the Arabian Sea, stand as the primary entrance of the Indian Ocean on the Persian Gulf. Connectivity क्या कहती है? Acting as a vital maritime corridor, Gulf link of Arabian Sea to the Strait of Hormuz, ultimately connected to the Persian Gulf. तो बॉर्डरिंग कंट्रीज कौन कौन सी आती हैं? इसके एक तरफ पाकिस्तान है, ओमान और उसके बाद ईरान है। The Gulf is bordered by Pakistan and Iran in the north, in the west flanked by the United Arab Emirates, UAE and Oman to the border of south. The capital of Oman, Muscat, situated on the Gulf coast. अब यहाँ पर जो world is divided into two groups, क्योंकि सऊदी अरेबिया जो है that is the part of <clears throat> Saudi Arabia, Oman, they are the friends of America and Iran की उनसे बनती नहीं, शिया और सुन्नी का इशू भी है। और फिर उसके साथ ईरान के जो पार्टनर्स हैं that is Russia and China, तो जिनके साथ अमेरिका की नहीं बनती, तो ये एक टेंशन का रीजन भी है, ये अमेरिकन पार्टनर्स हैं। बट चाइना को सभी चाहिए, इंडिया को भी सभी चाहिए और ईरान को भी सभी चाहिए।
तो बॉर्डरिंग कंट्रीज, उसके बाद then geographical extent, the Gulf reaches its widest point between Cape Al Had and Oman and Gwadar Bay in the Iran Pakistan border, जिसको हमने डिस्कस किया। और यहीं पर ग्वादर है, चाबहार, और चाबहार के साथ पाकिस्तान का पोर्ट ग्वादर पोर्ट, जो चाइना और पाकिस्तान दोनों मिलकर बना रहे हैं। The Gulf reaches its widest point between Cape Al Had and Oman and Gwadar in the bay, uh, Gwadar Bay in the, uh, Iran and Pakistan. अब बे आप लोगों को पता होगा, बे और गल्फ एक ही चीज होती है, सिर्फ माउथ का फर्क होता है, दोनों को हिंदी में खाड़ी कहते हैं। <clears throat> Oman and Gwadar Bay Iran Pakistan border के ऊपर है। It is relatively shallow depth is attributed to the origin of fissure in the mountainous terrain now divided between Iran and Oman. तो फिशर होता है, उसकी वजह से ईरान और ओमान दोनों सेपरेट हो जाते हैं। ये आगे चल के ज्योग्राफी के अंदर का पार्ट है। सिग्निफिकेंट आइलैंड्स क्या कहते हैं? Several notably island found in the Gulf of Oman including Shaitan Island, a Al Fateh Island और Dimaniyat Island and Swadi Islands. International ports, major international shipping ports situated in the Gulf of, uh, Gulf include Port Sultan Qaboos, Mutrah in Muscat, Oman Chabahar port in Iran, जिसको हमने डिस्कस किया। इंडिया और जो ईरान है दोनों मिलकर चाबहार पोर्ट बना रहे हैं। And fort of Fujairah, Fujairah and Khor Fakkan container terminal in the UAE. उसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है? Approximately one third of the world's oil is exported through this Strait of Hormuz and Gulf of Oman. तो वर्ल्ड ट्रेड वन, वर्ल्ड का वन थर्ड जो ऑयल ट्रेड है इसी रूट से होता है और इसी रूट से इंडिया भी पेट्रोल बाय करता है इन्हीं सभी कंट्रीज में से पेट्रोल या पेट्रोलियम प्रोडक्ट से। Highlighting its critical role in the global energy transportation, recent, uh, joint naval drill underscores geographical importance significance of the Oman, making its focal point of the international maritime activities and strategic cooperation among nations. और इसी रीजन के अंदर हमने डिस्कस किया इंडिया और ओमान के बीच में बायलैटरल ट्रेड कंपैरेटिवली बेटर हुआ है और उसी के साथ साथ जो आपस के रिलेशंस हैं इंडिया और ओमान के, इंडिया अपना एक नवल बेस जो है वो ओमान में बनाने के लिए अभी ट्राई कर रहा है। अगर हमारा ओमान में नवल बेस होगा तो इसका मतलब हम काउंटर कर सकते हैं, क्योंकि उसके साथ चाइना ने <clears throat> चाइना ने जिबौती में अपना एयर बेस, अपना जो नवल बेस है बनाया और उसके हमने डिस्कस किया था, उसके काउंटर में इंडिया जो है इजिप्ट में, अ, इजिप्ट में अपना नवल बेस बना रहा है। <clears throat> चलिए आगे, Kirti programme unveiled by Union Minister of Youth Affairs and Sports. Union Minister Youth Affair and Sports recently inaugurated Khelo India Rising Talent Programme है। तो खेलो इंडिया प्रोग्राम का ही पार्ट है, इसमें से आठ से लेके नौ से लेके अठारह साल के बच्चों को, अ, जो है इस प्रोग्राम से उनकी नर्चरिंग करनी है, उनकी रिफाइनिंग करनी है, उनको ऊपर लेके आना है। तो उसी में टैलेंट हंट प्रोग्राम है, बिहेवियरल इम्पैक्ट प्रोग्राम्स हैं।
तो उसके अंदर utilising sport as mean of the combat drug addiction reduce. तो इसकी अल्टीमेटली टारगेट ये है कि यूथ को स्पोर्ट्स की तरफ मोड़ें। देखो इंडिया बहुत बड़ी कंट्री होने के बावजूद हम स्पोर्ट्स में ऑलमोस्ट जीरो हैं और Russia, China, America, European countries के कंपैरेटिवली, जापान के कंपैरेटिवली, ऑस्ट्रेलिया के कंपैरेटिवली हमारे पास गोल्ड मेडल ओलंपिक्स में बहुत थोड़े आते हैं। तो देयर इज पॉसिबिलिटी कि अगर हम लोग अपने यहाँ पर स्पोर्ट्स को प्रमोट करेंगे, नए नए स्पोर्ट्समैन आएंगे, ऑब्वियसली हमारे फिजिकल बिल्डअप उतना स्ट्रांग उतना अच्छा नहीं होता, बट अगर रिफाइन करना शुरू करेंगे तो हमारे पास स्पोर्ट्स पर्सन आएंगे। तो उसी के तहत कीर्ति प्रोग्राम है and aimed at school children, आठ से लेके नौ से लेके अठारह साल तक के बच्चों के लिए है। नेशन वाइड स्कीम है, डिजाइंड बाय ड्यूअल ऑब्जेक्टिव। एक तो टैलेंट हंट होएगा, identifying talent from the diverse region of the country, और दूसरा ये है ड्रग एडिक्शन से बच्चों को दूर करेंगे। असेसमेंट ऑब्जेक्टिव क्या कहते हैं? Aim to conduct twenty lakh assessments across the country annually, identifying talent through the designated talent assessment centres, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगह में जहां पर टैलेंट जो है वो गाँव खेड़ों में ही रह जाता है। मतलब ये कि गाँव का स्पोर्ट्स पर्सन बहुत अच्छा है, अपने मोहल्ले में भी उसको जानते हैं, अपने गांव में भी जानते हैं, अपने साथ लगते दस गाँव में भी जानते हैं, बट वो टैलेंट कभी निकल के बाहर ही नहीं आया ना, तो वहीं खत्म हो जाता है। तो उन टैलेंट को बाहर निकालना है। कीर्ति है successful launch across fifty centres in India, तो अभी तक फिफ्टी सेंटर हो चुके हैं। Inaugural phase involves assessing fifty thousand applicants participating ten sports including athletic, boxing, wrestling, hockey and football. <clears throat> Athletic center approach, Kirti emphasizes athletic center program and a transparent section methodology in farming technology, information technology, sorry. Utilizes data analytic and artificial intelligence predict the sporting attitude of aspiring athletes. Flagship scheme है। Khelo India is the flagship central sector scheme under the Ministry of Youth Affairs and Sports. तो एक केवल आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कीर्ति प्रोग्राम क्या है, खेलो इंडिया और कीर्ति दोनों को जोड़ के जब आप करोगे तो <coughs> प्रीलिम और मेंस दोनों के लिए आपका आंसर जो है प्रिपेयर हो जाएगा। Aims to instill a sports culture and achieve sport excellence in the country, seeks to harness the power of the sports for cross-cutting positive influences. Talent identification and development क्या कहते हैं? Under the sports competition and talent development vertical, Khelo India focus on talent identification. कुल मिला के वही टैलेंट, <coughs> गला बहुत दर्द कर रहा आज। <coughs> हम्म, तो स्पोर्ट्स कंपिटिटर्स हैं और उसके बाद डेवलपमेंट है, तो बच्चों की कुल मिला के बाहर टैलेंट बाहर लेके आना है। जो बच्चे छोटे हैं नौ से लेकर अठारह साल तक, उनको उन उस टैलेंट को जो है रिफाइन करना है। बस इतना ही कीर्ति प्रोग्राम के अंदर खेलो इंडिया का ही पार्ट है ये।